बता दिया, बताना ने चाहिए था फिर मैंने पूछना था, यह चार कैपस्टर किसमें है? सीरीज में, आदे लोग बताना पाते हैं चलो देखो यह A एक कैपस्टर, दो कैपस्टर, तीन कैपस्टर, चौथा कैपस्टर और यह पॉइंट B यह बैटरी का नेगेटिव, यह पॉइटिव और यह लो और बीच में अर्थ अर्थ का मतलब कितने वोल्ट है? 0 वोल्ट है, नूटरल पॉइंट आईए ठीक है यहां तक? क्या पॉइंट क्लियर है? अच्छा, मुझे कुछ चीज़ों का आंसर आपको देना है पहला अगर question में ना दिया होता यह series में है आप कैसे जानते हैं कि सच में series में है? चारो के चारो series में है दोगो यह तो series में दिख रहे हैं इसके confusion हो जाती है कि यह सच में series में है कि नहीं है? इस प्लस ने electron चुरा लिये इसके तहां देगी? अपने पास रुखेगी नि यहां पर देगी हो गए series में? चार्ज से में चेक करो उदर का क्यू उठाया? इदर दे दिया तो series में हुए और क्या हुआ? point है तो अगर यह चारो series में है और potential difference की value total कितनी है इसमें 10 volt है 10 volt है तो series के अंदर जब capacity same है तो यह कितने volt पे हो जाएगा 2 point 5 volt 2 point 5 volt 2 point 5 volt and 2 point right? यह point समझ में आ रहा है series में अगर capacity same है तो potential difference बराबर बाट लिया उन्होंने कोड़ाउट इसमे सही है? अच्छा दूसरी चीज कई लोग दूसरे बैच में यहां confused हो गए थे वो ना HC के उस जो मैंने last time एक lecture दिया था न 10 volt ले लो यह 0 ले लो तो उन्होंने क्या किया? यह 0 लिया तो कहते है यह भी 0 volt है देखो last lecture यह आप से ठीक बोल रहे है वो 0 volt है यह 10 volt है तो यह 0 वोल्त है तो 0 मैंसे 0 गया? 0 इसके charging नहीं होगी बोलते है potential difference 0 होगा गयते है अब यहां गड़बड हो गई HC ने method तो बता दिया उसने यह नहीं बताया जहां अर्थिंग होती है वहां नहीं चलता तो वो इसका एक shortcut है हम नहीं लगाएंगे वो method 10 और 0 वाला हम यह मानके चलते हैं कि यह V1 है और यह V2 है वो बिना अर्थिंग की problem में चल जाता है ऐसे नहीं चलेगा वो तो उसको नहीं लगाओ उसको use हम सबसे कम करते हैं क्योंकि मेरी यादत है मैं कभी ऐसे 0 वोल्ट के साथ काम नहीं करता है मैं 0 में अर्थ को ही लेता हूँ हलागि मैंने वो method खुद करवाया वो इसके लिए क्योंकि books में वो method यूज किया होता है लेकिन बिना अर्थिंग की problem में जादा यूज होता है क्योंकि अर्थिंग के अंदर तो खुद ही 0 वोल्ट हो जाता है ये भी 0 वोल्ट और ये भी 0 वोल्ट तो निगलेगा क्या कुछ भी नहीं पॉइंट समझ में आ रहे है तो हम वो वोजा method यूज नहीं करेंगे मैं पहली clear कर रहा हूँ हम एक बड़ा simple method यूज करेंगे हमें नहीं पता यहां कितना वोल्ट है हमें यह निकालना है तो मालों यहां पर कितने वोल्ट है वी बी हाँ यह जरूर बात है कि बी पॉइंट ध्यान आगे देखो शिवम बी पॉइंट किसे connected है negative से तो एक बात तो पक्की है वी बी का answer आएगा किसमे minus में तो जो option में positive जहां वी बी positive है वो तो हटा ही तो आएगा ही नहीं point समझ में आया कि किसके connected है minus के साथ है यह वाला कितने वोल्ट पे है n.0 पे 0 बढ़ा है कि minus वाला potential बढ़ा है 0 बढ़ा है 0 is greater than negative value तो VN minus VB की value क्या आएगी 2.5 वोल्ट VN और VB VN बढ़ा होगा VB छोटा होगा भी आपने बताया लेकिन इनका difference होगा कितना 2.5 वोल्ट लेकिन neutral point कितने वोल्ट पे होता है 0 तो VB कितने वोल्ट पे होगा minus एक answer आगया minus 2.5 point समझ में आया कैसे पकड़ा हमने minus 2.5 कैसे divide किया जब capacity same होती है अच्छा equivalent capacitance निकाल लो चलो निकाल लेगा जो भी होगा equivalent capacitance निकालके battery का V पता है charge निकाल लो सब पे charge same होगा जब charge सब पे Q, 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 Q same होगा और C भी सबका same है तो V भी तो same होगा ठीक है न? जब charge series में same होगा C भी same है तो V भी तो सेम ही होगा तो बराबर बरबर distribute करेंगे तो यह step clear है अच्छा यह बताओ यह plus है बैटरी का टर्मिनल चेक करो तो यह भी कौन से potential पे होगा positive यह positive और यह neutral 0 पे है तो neutral वाला potential चोटा है और positive वाला बढ़ा है तो VA minus VN एको VA minus VN बीज में कितने capacitor आ रहे हैं तीन तीनों का potential कितने है 7.5V मिला के 7.5 neutral value कितने पे होती है 0 तो VA की value कितने वोल्ट पे आ जाएगी plus और वैसे भी साफ पता लग रहे है कि A point plus के साथ connected है इसका answer पका positive आएगा B point minus के साथ connected है तो इसका answer पका negative आएगा वैसी option eliminate हो जाती है ना भी आता हो तो आदी तो option eliminate हो जाएगी मेरे खाल से इसमें पर point समुझ में आ रहा है बढ़िया question है यह भी point समुझ में आ रहा है यहां तक close करें assignment subjective sheet number 11 11 बढ़िया 11 11 11 11 12 12 13 14 16 15 16 16 16 16 झाल झाल तो subjective sheet number 11 का पहला question इसमें चार capacitor नहीं है उसमें बीच में एक जानके capacitor जैसा